Holi पर ढेरों तरह की मिठाइयाँ बनती है। एक जो सबसे पारंपरिक मिठाई है वो है gujiya. और इतनी khasta बनने वाली gujiya, परफेक्टली उसके अंदर की स्टफिंग, ये सब कैसे बनाते हैं आज की वीडियो में वही मैं आपको बताऊंगी। इसको फ्राई करने का सही तरीका भी बताऊंगी, कैसे आप इसे भर सकते हैं बिना मोल्ड के भी और मोल्ड के साथ भी। पर वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने मैदा ली है, उसमें एक चुटकी नमक डाल दिया है। बस एक चुटकी नमक डाला है, उसे मिक्स करके उसमें घी डाला है, देसी घी डाला। आप इसकी जगह रिफाइंड का भी यूज कर सकते हैं। हमें घी या ऑयल सिर्फ इतना ही डालना है। इस तरह से मैदा को हाथ में लेंगे और लड्डू की तरह ब-, दबाएंगे तो लड्डू बनना चाहिए। और फिर जब आप उसको अलग करेंगे तो इस तरह से बिखर कर बिल्कुल अलग हो जाना चाहिए। अब धीरे-धीरे इसमें पानी ऐड करते हुए इसका डो बनाएंगे। हमें थोड़ा सख्त डो ही बनाना है, जैसा पूरी का डो होता है उससे थोड़ा सख्त होना चाहिए, ज़्यादा सॉफ्ट हमने इसको नहीं रखना है। अब ढक कर इसको रख देंगे और कुछ dry fruits लेंगे। dry fruits आप अपनी पसंद से कम ज़्यादा कुछ भी ले सकते हैं, इसमें स्टफिंग अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग करते हैं। आपने देखा मैंने dry fruits को दरदरा पीस लिया है और इसको निकाल लेते हैं। मैं दिखा भी देती हूँ कि dry fruits देखिए, मैंने इसमें kaju, badam, पिस्ता, अखरोट ये सब लिए हैं और काफ़ी दरदरा इसको पीसा है। अब मैंने गोला लिया है, ये भी ऑप्शनल है, अगर आपको टेस्ट पसंद है तो यूज़ करें। मैंने थोड़ा सा गोला कद्दूकस करके वो ले लिया है। किशमिश इसमें ज़रूर यूज़ करें, किशमिश बहुत अच्छी लगती है, इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और सूजी को सूखा ही हमने रोस्ट करना है धीमी आंच पर। आप चाहें तो बारीक वाली सूजी भी ले सकते हैं, मैंने यहाँ मोटी सूजी ली है, या फिर अगर घर में मोटी सूजी है तो उसी को मिक्सी के जार में डालकर आप उसे फाइन कर सकते हैं और भी बारीक कर सकते हैं। आप देखिए सूजी का कलर अच्छा हो गया है तो उसको मैंने कढ़ाई से निकाल लिया है। अब उसी कढ़ाई में ये mawa कद्दूकस करके लिया है, धीमी आंच पर ही इसको भूनना है और अच्छी तरह से mawa भुना हुआ होना चाहिए, तभी gujiya का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो बस मावे का कलर जब इस तरह से डार्क हो जाए और वो कढ़ाई को छोड़ने लगे, ये देखिए अब कढ़ाई में वो लग नहीं रहा है और इकट्ठा आने लगा है, इसका मतलब हमारा mawa बहुत अच्छे से भुन चुका था। तो मैंने वो भी एक बर्तन में निकाल लिया। इसको पूरी तरह से हमने ठंडा करना है। याद रखिए कि mawa पूरी तरह से ठंडा होना चाहिए और ठंडा होने के बाद इस तरह से आप इसका पाउडर बना लेंगे, हाथ से इजीली हो जाता है। अब जो हमने dry fruits के मिक्सचर हमने रखा था वो सारा ले लेना है इसमें, और ये सूजी भून कर रखी थी वो भी ले लेनी है, और बस बूरा भी ले लेनी है। मीठा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज्यादा आप कर सकते हैं। इलायची पाउडर ले लिया है।
और अगर आप चाशनी वाली बनाना चाहते हैं तो फिर इसमें मीठा कम रखें। इस टाइम आप टेस्ट कर सकते हैं, अगर मीठा कम लगे तो आप और भी ऐड कर सकते हैं, इसलिए शुरू में मीठा कम ही ऐड करना चाहिए। अब दो मिनट तक डो जो हमने तैयार करके रखा था उसको फिर से गूंथ लेना है, इस तरह से स्मूथ होने तक। बस अब छोटी छोटी लोइयां इसकी बना लेंगे। बिल्कुल छोटी लोइयां बनाएंगे क्योंकि ये पतली ही बनाते हैं गुजिया। बस इस तरह की सारी लोइयां बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए मैंने सारी लोइयां बनाकर तैयार कर लिया है, पर इनको ढक कर रखना है। एक लोई मैंने निकाल कर बेल ली है, जैसे पूरी बेलते हैं बस उसी तरह से, पर पूरी को हम थोड़ा मोटा बेलते हैं, इसको हमने पतला बेलना है क्योंकि बहुत ज़्यादा मोटी लेयर अच्छी नहीं लगती गुजिया की। तो इस तरह से देखिए मैंने पतला बेल लिया है, बिल्कुल एक जैसा बेला है। और इसको अब हाथ पर ले लेंगे इस तरह से। अब इसमें स्टफिंग थोड़ी ज़्यादा ही भरनी है, वो जो हमने मिक्सचर तैयार किया था वो इसके बीच में ले लिया है। अब पानी लगाना है हमने किनारों पर, जिससे कि ये ना कभी फटेगी, ये बहुत ही अच्छी तरह से बनकर तैयार होगी। इस तरह से किनारों पर हमने पानी लगाया और उसको अच्छी तरह से दोनों तरफ से चिपकाते जाना है। बस किनारों को अच्छी तरह चिपका दिया है, प्रेस करते हुए बिल्कुल इसको सील कर देना है ताकि वो बिल्कुल भी खुले ना, बिल्कुल वो कढ़ाई में जाकर फटेगी नहीं। अब इसको गुथने का तरीका है कि अगर हाथ से आपको गुथना नहीं आता है या इस तरह का मोल्ड नहीं है, मोल्ड भी ये इजीली मार्केट में अवेलेबल होते हैं, आप मार्केट से परचेज कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल करा दूंगी, आप वहां से भी परचेज कर सकते हैं। अगर ये नहीं है तो आप किस तरह से इजीली आप इसको तैयार कर सकते हैं। आप एक फोक की मदद से इस तरह से दबाते हुए इस पर डिजाइन बना सकते हैं। तो ना ही आपको मोल्ड की जरूरत होगी और ना ही आपको हाथ से गुथने की। ये देखिए अलग-अलग तरीके मैं आपको बताऊंगी। इस तरह से आप गुजिया तैयार कर सकते हैं। आप देख सकते हैं एकदम परफेक्ट डिजाइन आ गया है, बहुत अच्छी लगती है इस तरह से बनी हुई गुजिया भी। ये आसान भी है, जो बिगनर्स होते हैं जिन्होंने अभी गुजिया नहीं बनाई है वो इस तरह से बना सकते हैं। और मोल्ड में बनाने का तरीका है कि आप इस तरह से बेल के उसके ऊपर इसको फैला लें और इसमें स्टफिंग लें। स्टफिंग गुजिया में हमेशा ज़्यादा ही की जाती है क्योंकि फ्लेवर उसी का ही आता है, वो ही अच्छी लगती है। और पानी वैसे ही कॉर्नर पर लगाना है और इसको अच्छी तरह से बंद कर देना है, अच्छी तरह से सील हो जाना चाहिए ताकि वो खुले ना। और साइड में जो एक्स्ट्रा डो आया है उसको निकाल लेंगे और ये बाद में यूज हो सकता है। तो ये जो आटा है हमारा फिर से यूज हो जाएगा, पर सील अच्छे से करनी है, इस तरह से प्रेस टाइट करना है ताकि वो खुले ना। अब बस आराम से इसको खोल देंगे।
और ये हमारी gujiya बनकर तैयार हो जाएगी। ये देखिए इस तरह से ये मोल्ड से बनकर तैयार हो गई है। अब मैं हाथ से भी gujiya तैयार करके दिखाऊंगी। जो ओरिजिनल तरीका है, जो ट्रेडिशनल हमारा तरीका होता है, वो हाथ से गुथने का होता है, वो भी बहुत आसान है। आप आसानी से हाथ से भी इन्हें तैयार कर सकते हैं बिना किसी मोल्ड के, बिना किसी फोक के। आपको कौन सा तरीका पसंद आता है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। उसी तरह से मैंने तैयार कर लिया है, बेल लिया है, कॉर्नर पर पानी भी लगा दिया है और आप देख रहे हैं स्टफिंग भी मैंने काफ़ी ज़्यादा ही की है। बस इसको अच्छी तरह से सील कर दिया है और प्रेस करके बिल्कुल अच्छी तरह से, ताकि वो फटे ना। इस तरह से तैयार करने पर ये कभी भी कढ़ाई में जाने पर फटेगी नहीं। अब बस आपको एक कॉर्नर से पकड़ के अंदर की तरफ ऐसे दबाना है, दबाएंगे नहीं तो खुलेगी, तो इसको अंदर की तरफ ऐसे दबा देंगे। बस इसी तरह से बार-बार रिपीट करते रहेंगे, ये डिज़ाइन बनकर तैयार हो जाएगा। gujiya ओरिजिनली तो इसी तरीके से बनाई जाती है। बस इस तरह से ये gujiya तैयार हो जाएगी। बस बाहर से पकड़ना है और अंदर की तरफ दबाते जाना है, तो हमारी gujiya बिल्कुल तैयार हो जाएगी। आप देख सकते हैं ये भी बिल्कुल आसान तरीका है। एक दो बार प्रैक्टिस करेंगे तो ये बिल्कुल परफेक्ट आप gujiya इस तरह से बनाकर तैयार कर लेंगे। तीनों gujiya मैं आपको दिखा देती हूँ। हाथ से ही मैं और gujiya भी तैयार कर लूँगी क्योंकि ये भी बहुत ही इजी होता है। अब gujiya को मैंने स्टफ करके रख लिया है, पर याद रखिए कि जब इनको भर कर रखते हैं तब एक गिल्ले कपड़े से ढक कर रखना है, वरना ये सूख जाएंगी। अब कढ़ाई में तेल ले लिया है, पर वो हल्का ही गर्म है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है। याद रखिए कि हमने आंच को तेज नहीं रखना है, बिल्कुल लो फ्लेम पे इसको हमने धीरे धीरे सेकना है, तभी वो एकदम khasta बहुत अच्छी हमारी gujiya बनकर तैयार होगी। इसमें टाइम लगेगा तो आराम से कीजिए इस काम को और gujiya का आनंद लीजिए। बहुत अच्छी gujiya बनकर हमारी तैयार हो जाएगी। देखिए बहुत अच्छा कलर आ गया था तो मैंने gujiya को निकाल लिया है। अब बस सभी gujiya को इसी तरह से फ्राई कर लेंगे और ये देखिए कितनी अच्छी khasta gujiya हमारी तैयार हो चुकी है। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर ऐसा है तो चैनल को लाइक, Share, subscribe जरूर करें। मुझे कमेंट करके भी जरूर बताएं कि आपको मेरी रेसिपीज कैसी लग रही हैं। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई recipe के साथ। Thank you.